Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet नंबर 47 विषय गणित कक्षा नौ, हमारी डेट तीन नवंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet में। हम अध्याय सात जो त्रिभुज है उसको रिवाइज करेंगे, ठीक है। पहले जो चार प्रश्न है वो आपको रिक्त स्थान दिए गए हैं, उसके बाद कुछ विकल्प वाले प्रश्न होंगे और फिर कुछ फिर कुछ क्वेश्चन हमें हल करने हैं, ठीक है। पहले रिक्त स्थान करते हैं। पहले जो चार क्वेश्चन है, पहला है किसी त्रिभुज के एक शीर्ष को उसकी सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु से मिलाने वाले रेखाखंड को त्रिभुज की डैश कहते हैं। देखो मान लीजिए ये आपका कोई त्रिभुज है, इसका एक शीर्ष ले लिया मैंने, इसको सामने वाली रेखा पर बीचों बीच में मिलाते हैं हम, तो ये क्या होगा, ये तो सामने वाली भुजा है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं माध्यिका, ठीक है ना। तो क्या बोलेंगे इसको, मध्यिका कहते हैं। अगला है एक त्रिभुज जिसकी कोई दो भुजाएं माप समान हो। मान लीजिए ये आपका त्रिभुज है, इसमें आपकी दो भुजाएं क्या हैं, बराबर हैं, ठीक है। तो वो क्या है, कैसा त्रिभुज है, वो समद्विबाहु त्रिभुज कहलाता है, ठीक है। क्या होता है, समद्विबाहु। अगर सारी भुजाएं बराबर हैं तो समबाहु, एक भी भुजा बराबर नहीं है तो विषमबाहु, और दो भुजाएं बराबर हैं तो समद्विबाहु। तीसरा है किसी भी समकोण त्रिभुज में सबसे लंबी भुजा कौन सी है। मान लीजिए ये आपका क्या है, समकोण त्रिभुज है, ये क्या है आपका लंब है, ये आपका आधार है और ये क्या है, कर्ण है। सबसे लंबी भुजा क्या होती है, कर्ण होती है, तो सबसे लंबी भुजा क्या होगी, कर्ण, ठीक है। चौथा है समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण डैश होता है। जो आपका समबाहु त्रिभुज होता है तीनों कोण उसमें बराबर होते हैं। कितने कितने होते हैं तीनों कोण, साठ डिग्री होते हैं, ठीक है ना। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, साठ, यहाँ पे ऊपर डिग्री लगा देना, ठीक है, साठ डिग्री का कोण होता है, ठीक है। आगे चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर पाँच से सात तक। देखो पांचवा प्रश्न क्या है, समकोण त्रिभुज एबीसी में यदि कोण बी नब्बे डिग्री है तब निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। ए बी जो है वो इसको जो आपके ऑप्शन है आपको ऑप्शन भी देखने की जरूरत नहीं है। आपका बी पे देखो नब्बे डिग्री है, ए बी सी आपको क्या बनाओ, एक कोण बनाओ, ठीक है, ठीक है। ये क्या है आपके पास, परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये हाइपोटेनस है, ठीक है। तो हाइपोटेनस मतलब जो कर्ण है, कर्ण का कर्ण किसके बराबर होगा, लंब के वर्ग प्लस में आधार के वर्ग। ये क्या है, ए सी है, कर्ण है ना, तो ए सी का वर्ग, लंब क्या है ए बी, ए बी का वर्ग, और ये क्या हो जाएगा, बी सी का वर्ग। ये हो जाएगा हमारे पास। ये कौन से ऑप्शन में है, ये सिर्फ सी ऑप्शन में है, तो हमारा क्या आंसर हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला एक त्रिभुज के कितने शीर्षलंब होते हैं, ठीक है। ये त्रिभुज है, एक शीर्षलंब ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, कितने शीर्ष शीर्षलंब है, तीन है, तो बस लिख दो, क्या आंसर हो जाएगा, इसका सी है, इसका भी क्या हो जाएगा, सी, ठीक है।
अगला एक समकोण त्रिभुज एबीसी में यदि बी नब्बे डिग्री है बी सी तीन सेंटीमीटर है ए सी पाँच सेंटीमीटर है, तब भुजा ए ए बी की लंबाई क्या होगी? देखो प्रश्न नंबर सात, क्या होगा प्रश्न नंबर सात? ये आपके पास क्या है? एक त्रिभुज दिया हुआ है। ये आपकी, आपको क्या निकालना है? लंब आपको निकालना है, आधार तीन सेंटीमीटर है और कर्ण पाँच सेंटीमीटर है। पाइथागोरस प्रमेय में क्या होता है? जो कर्ण है, कर्ण का वर्ग मतलब पाँच का वर्ग, किसके बराबर है? ए बी का वर्ग, ठीक है? लंब के वर्ग प्लस आधार के वर्ग के बराबर। पाँच का वर्ग क्या होता है? पच्चीस। ए बी का वर्ग ए बी वर्ग ऐसे ही रहेगा, ए बी हमें निकालना है तीन का वर्ग नौ। नौ इधर जाके माइनस में पच्चीस माइनस नौ सोलह होता है, तो ए बी कितना हो जाएगा? चार हो जाएगा, ठीक है ना? ए बी कितना हो जाएगा हमारे पास? चार हो जाएगा। क्लियर? ये हो गया आपका प्रश्न नंबर सात। आगे बढ़ते हैं, एक बार इसके ऑप्शंस लगा लेते हैं। प्रश्न नंबर सात में कौन से ऑप्शन है? जो ए ऑप्शन है चार सेंटीमीटर, ये हमारा आंसर आएगा, ठीक है। तो पहले फिल इन द रिक्त स्थान हमारे हो गए हैं, विकल्प वाले प्रश्न आपके हो गए हैं। अब जो प्रश्न हमें हल करने हैं आठ से दस, आठ नौवां और दसवां प्रश्न हमें हल करना है, ठीक है। चलिए देखो आठवां प्रश्न क्या है। एक ए बी आपके पास एक रेखाखंड है ये, ठीक है, एक ए बी रेखाखंड है, पी इसका क्या है? मध्य बिंदु है। तो यहाँ से ये क्या करेगा? मध्य बिंदु तो दो बराबर भुजाओं में इसको ही बांटता है। ये क्या है? दो जो रेखाखंड है बराबर है। तो ए बी के एक ही और दो स्थित बिंदु डी और ई, ठीक है, इधर ये क्या है? ये आपका डी बिंदु है, ये ई बिंदु है, ठीक है। तो यहाँ पे बी ए डी जो है वो ए बी ई के इक्वल है, ठीक है, B A D, B A D, ठीक है, मतलब जो ये है कोण वो इस कोण के बराबर है, पहला। दूसरा ये कोण इस कोण के बराबर है। आपको क्या दिखाना है? पहला आपको दिखाना है ये जो त्रिभुज है इसके सर्वांगसम है। दूसरा आपको क्या दिखाना है? ये और ये आपस में बराबर भुजाएं, ठीक है। चलो देखो प्रश्न नंबर आठ, दिया क्या है? दिया क्या है? B is mid point of A B, ये मैंने इंग्लिश में लिखा है, इसको यहाँ पे हिंदी में कर लो। पी मध्य बिंदु है, ठीक है, एक मिनट, ठीक है, बस ये लिख लो। पी मध्य बिंदु है किसका? ए बी का। इसका मतलब जो ए पी है वो किसके इक्वल है? पी बी के इक्वल है, वो मैंने यहाँ लिख दिया। और ये तो है ही, और यहाँ पे जो ये कोण है, एक तो ये बराबर थे वो मैंने लिख दिया, और ये बराबर थे वो मैंने लिख दिया, ठीक है। जो दिया गया वो हमने लिख लिया। उसके बाद हमें सिद्ध क्या करना है, यहाँ पे आप लिखो सिद्ध करें, यहाँ पे लिखेंगे सिद्ध करें। क्या सिद्ध करना है? ये दो चीज़ें हमें सिद्ध करनी है, ठीक है। तो प्रूफ क्या है, उत्पत्ति इसकी क्या होगी, यहाँ पे लिख लो।
उत्पत्ति क्या होगी? अब मैं इसको हटा रही हूँ, पहले मैं इस इतना नोट कर लो जो आपको हिंदी में लिखना है, कुछ वर्ड्स इंग्लिश में थे तो मैंने सिर्फ वहीं पे आपको चेंज कर दिया है, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी वर्कशीट्स लेट हो चुकी हैं। और जो बाकी आपकी एक दो वर्कशीट रहती है वो भी हम कल आपकी छुट्टी होगी, ठीक है, तो कल हम उसको कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये आप नोट डाउन कर लेना। अब इसको प्रूफ, इसका प्रूफ कैसे करना है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे आपके पास जो ई पी ए है, ठीक है ना, ई पी ए ये और ये बराबर दिया हुआ है, ठीक है। तो इसके अंदर में ये जो बीच वाला हिस्सा है ना दोनों के अंदर, ये मैं जोड़ देती हूँ, ठीक है ना। जो ई पी डी का हिस्सा है ना ये वो जोड़ देती हूँ, इसके अंदर भी जोड़ो, क्या बन गया, डी पी ई इस तरफ भी जोड़ दिया और डी पी ई इस तरफ भी जोड़ दिया, तो ये क्या बन गया अब हमारे पास, ये पूरा बन गया ए पी डी, ठीक है ना, डी पी ए बोल सकते हो, है ना। और यहाँ से क्या बन गया, ई पी बी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा समीकरण एक। उसके बाद त्रिभुज के अंदर डी ए पी और ई बी पी के अंदर, ये आपके पास त्रिभुज है, ठीक है, ये और ये, ये दोनों आपके पास त्रिभुज है। तो इसके अंदर जो ए पी है, ये देखो आपको ये पता है कि दो त्रिभुज को सर्वांगसम दिखाने के लिए हमें तीन चीज़ें प्रूफ करनी होती है, तो वो कोई भी तीन चीज़ होती है। एक तो ये हो गई रेखाखंड, ये दोनों बराबर हैं, दूसरा ये कोण बराबर है, ठीक है, और तीसरा ये वाला कोण बराबर था, तो यही हमने लिखा है। क्या हो जाएगा, ये दिया गया है। उसके बाद एक से ये कोण बराबर है और एक कोण बराबर दिया ही हुआ है, तो एंगल साइड एंगल से मतलब कोण भुजा कोण से ये क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। ये सर्वांगसम होंगे तो जो दूसरा पार्ट है उसमें क्या दिखाना था, ये और ये भुजाएं बराबर दिखानी थी, तो ये तो सी पी सी टी से क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी। तो ये क्या लिखेंगे, जो ए डी है बी ई के बराबर होगा किससे, सी पी सी टी द्वारा, बाय नहीं लिखना तो इसके पीछे लिख लो सी पी सी टी द्वारा, ठीक है। तो ये हो जाता है मेरा प्रूफ। बस ये आपका पहला पार्ट है, ये पहला पार्ट है, ये दूसरा पार्ट है, ख़त्म, ठीक है। हो जाएगा प्रश्न नंबर आठ। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नौ पे। प्रश्न नंबर नौ क्या कहता है, ये आपको तीन पार्ट दिए गए, इन तीनों पार्ट में आपको एक्स का मान निकालना है, ठीक है। चलो बहुत ही ईजी है, ये आपका पहला पार्ट है, ठीक है, नाइन्थ का पहला पार्ट, क्लियर। इसमें आपको क्या करना है, ये आपको दिया हुआ नब्बे डिग्री, ये क्या आपकी दो भुजाएं हैं, ये क्या है आपके पास एक्स है, ठीक है, ये आपको निकालना है। तो यहाँ से देखो जो ए बी है वो बी सी के बराबर है, ठीक है, और जो कोण ए है वो सी के बराबर है। तो यहाँ पे ए बी सी क्या है, 180 डिग्री है। तो यहाँ से ये एक्स है, ये भी क्या है एक्स है, और ये क्या है नब्बे है। हमने वैल्यूज पुट कर दी, एक्स और एक्स टू एक्स हो गया प्लस नब्बे, नब्बे उधर चला गया, एक सौ अस्सी माइनस नब्बे कितना होता है, नब्बे ही होता है, तो two x is equal to नब्बे, एक्स कितना हो गया पैंतालीस हो गया, ठीक है। एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, फोर्टी फाइव आ गई, ठीक है। हो गया आपका पहला पार्ट। अगले पार्ट में क्या करना है, देखो दूसरे पार्ट में भी आपको ये देखो, ये दो भुजाएं बराबर है, दो भुजाएं बराबर है तो इसके सामने वाले कोण बराबर होंगे, है ना, तो ये और ये दोनों कोण बराबर होंगे, तो ये चालीस है, ये भी चालीस हो गया, ठीक है। तो दोनों भुजाएं बराबर है तो दोनों कोण बराबर होंगे, तो बी भी क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, ठीक है। तीसरा पार्ट क्या है, यहाँ पे आपको ये क्या दिया हुआ है, त्रिभुज दिया हुआ है, ये आपके पास 45 डिग्री है, ये पास आपको एक्स निकालना है, ये दो भुजाएँ बराबर है, पी क्यू क्यू आर के बराबर है, इसका मतलब पी आर के बराबर होगा, तीनों का जो योग होगा वो एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो यहाँ पे पैंतालीस डिग्री है, ये भी पैंतालीस डिग्री है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, पैंतालीस पैंतालीस नब्बे, नब्बे उधर जाके माइनस में हो जाएगा, एक्स कितना आ जाएगा, नाइन्टी आ जाएगा, ठीक है, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, नब्बे आ जाएगी। तो ये तीनों पार्ट होगी प्रश्न नंबर नौ की। प्रश्न नंबर दस देखो, मैं ना थोड़ा जल्दी जल्दी करा रही हूँ क्योंकि हम पहले कर चुके हैं, रिवीजन है तो आपको ये आता होगा, ठीक है ना, कोई भी फिर भी कोई दिक्कत हो, कोई दिक्कत नहीं, आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलो प्रश्न नंबर दस देखो, आज थोड़ा गला सा भी खराब है ना, आवाज़ चेंज लग रही है। देखो प्रश्न नंबर दस, ट्रायंगल ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी ए सी के बराबर है और भुजा बी ए डी तक इस प्रकार बढ़ाई गई है कि जो ए डी है वो ए बी के बराबर है। देखो ये आपको फिगर बना हुआ है, यहाँ पे ए बी ए सी के बराबर है, इसको आगे तक बढ़ाया हुआ है और ए बी ए डी के बराबर है। तो आपको दिखाना क्या है कि जो ये है ना, ये आपको दिखाना है बी सी डी नब्बे डिग्री दिखाना है, समकोण दिखाना है, ठीक है। देखो प्रश्न नंबर दस दिया क्या गया है, जो ए बी है वो ए सी के बराबर है और जो ए डी है, जो ए डी है वो ए बी के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से जो ये तीनों चीज़ें बराबर है, ए बी ए सी के बराबर है और ए डी के बराबर है। तो सिद्ध क्या करना है आपको, ये सिद्ध करना है कि ये कितना है, नब्बे डिग्री है। तो ट्रायंगल ए बी सी में, ठीक है ना, ट्रायंगल ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में जो ए बी है वो ए सी के बराबर है और जो ए बी सी है, ए बी सी है मतलब जो ये कोण है ये इसके बराबर होगा सी के, क्योंकि दो भुजाएं बराबर हैं तो इनके सम्मुख कोण क्या होंगे, बराबर होंगे, है ना, ये दोनों बराबर होंगे। इसी तरीके से ए सी डी में भी ये दो भुजाएं बराबर बराबर है तो इसके सम्मुख कोण बराबर होंगे, ए सी ए डी के बराबर है तो इसके सम्मुख कोण बराबर है। तो यहाँ से पहला और दूसरा हो गया। अब देखो, अब जो ट्रायंगल बी सी डी है ना, जो ट्रायंगल बी सी डी है, जो पूरा बड़ा ट्रायंगल है, मतलब ये वाला बी सी डी है, इसके अंदर आपके पास तीनों जो भुजा, जो तीनों इसके कोण हैं वो एक सौ अस्सी के बराबर होते हैं, है ना, तीनों भुजा एक सौ अस्सी के बराबर होंगी। अब जो ए बी सी है वो ए सी बी के बराबर है, अभी हमने ऊपर किया है ना, क्योंकि सम्मुख कोण बराबर होते हैं। बी सी डी ऑलरेडी है, B D C A C D के बराबर है, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, अभी ऊपर किया हमने। तो यहाँ पे ए सी बी और, और ए सी डी को एक साथ लिख दिया मैंने, ए सी बी और ए सी डी, क्योंकि ना जो ए सी डी है और ए सी बी, इससे ये पूरा बन गया क्या, बी सी डी बन गया, है ना। तो मैंने क्या लिखा यहाँ पे, ये मेरे पास इनसे बी सी डी बन गया, एक ऑलरेडी बी सी डी था ही, तो दो, दो बी सी डी हो गई, तो एक बी सी डी नब्बे डिग्री के बराबर हो गया। और ये यही दिखा रहा था हमें कि ये सम्मुख समकोण है, ठीक है। तो ये हो गया मेरा प्रश्न नंबर दस यहाँ से, ठीक है। तो ये पूरी worksheet हो जाती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.